पहाडों से आने वाली सर्द हवाओं के कारण पंजाब हर्याना सहित पूरा उत्तर भारत भीशन शीत लहर की चपेट में है इधर धूप नहीं निकलने से चिटूरन बढ़ गई है वहीं मौसम विभाग ने दिल्ली, पंजाब और हर्याना में भीशन सर्दी का यलो अलर्ट जारी किया है तो वहीं घने कोरे के कारण सडक याताया, ट्रेन और हवाई सेवाएं प्रभावित रही इधर पूरे देश में सबसे खराब सिती जम्मू कश्मीर की है जहां तापमान 0-5 डिगरी नीचे जाब महुचा है इसकी वज़ा से वहां हाड कपाने वाली ठंड पर रही है हलाकि मौसम विभाग ने पश्चिम यूपी के कुछ हिस्सों में भीशन ठंड की संभावना जताई है गुरुवार को 41 जिलों में घने कोरी का यलो अलर्ट जारी किया गया है कडाके की ठंड को देखते हुए कानपूर और लखनओ के डियम ने 13 जनवरी तक आठवी तक के स्कूल बंद रखने के आदेश दिये है पंजाब में कडाके की ठंड का यलो अलर्ट जारी किया गया है आपको बता दें कि यूपी के 41 जिलों में घने कोरे का यलो अलर्ट मौसम विभाग में जारी किया है पूरे उत्तरभारत में शीत लहर के साथ गलन बढ़ी है वहीं कश्मीर में तापमान माइनस पांच डिगरी से भी नीचे जाब पहुचा है जो की हाथ कपाने वाली ठंड है दिल्ली हर्याना और पंजाब में कडाके की ठंड का यलो अलर्ट जारी किया गया है कश्मीर में तापमान शूनने से माइनस पांच डिग्री से भी नीचे पहुँच गया है दिल्ली, हर्याना और पंजाब में कडाके की ठंड का यलो अलर्ट मौसम विभाग में जारी किया है वहीं यूपी के कुछ जिलों में भीशन ठंड की भी चतावनी मौसम विभाग की ओर से जारी की गए है और इसी कबर पर जादा जानकारे के लिए समधाता मलखान मीना करूख कर लेते हैं मलखान पूरे उत्तर भारत में शीत लहर के साथ गलन देखी जा रही है तो शूननस से माइनस पांस डिगरी से भी नीचे पारा पहुँच चुका है आने वाले द्रों में मौसम विभाग ने क्या कुछ चतावनी जारी की है पूरे उत्तर भारत के लिए स्पेशली कश्मीर की अगर हम बात करें और यूपी के भी कुछ जिलों में भीशन ठंड की चतावनी दी गई है देखे बिल्कुल फातिमा जी जिस तरह से मौसम के अगर बात कर लेता है तो मौसम विभाग में पहले अलट जारी क्या था कि जनवरी का महीना पूरी तरह से ठंडा रहने वाला है और वो ही देखा जा रहा है जिस तरह से पहड़ी इलाकों से जो सर्द हवाय चल रहे हैं उससे राजस्तान हो चा पंजाब हो चा हरियाना हो यह तमाम जो राज्य हैं यह पूरी तरह से ठंडा हो चुके हैं एसे में जंवु कस्मिर्त में तो हलात यह ओ चुके हैं कि प्तापमान पूरी तरह से माइनेस पास बेगरी पहुंच गया तो वहां के लोगों के लिए तो पूरी तरह से जो ठंड का मोसम में वह पूरी तरह से मुसीबत बन चुका है कडाकड के ठंड पढ़ रही तो आम पूरी तरह से कोहुरी की परत नजराती है तो ऐसे में कड़ाकड की ठंड यहां पर भी देखे जारें तो यह पर पूरी तरह से ठंड का प्रकौप बढ़ चुका है तो ऐसे में इस विश्ण सर्दी से आम जंत्व परेशान है जीव जंतू तक परेशन समय कीजिए सब्सक्रारी तो foreign क्शान पूरी तरह से प्रभा हुए चुक्त ए और सीkim हर का चलना यह आमजन के लिए काफी मुसीवत खड़ी कर रहा है और वही नजर आ रहा है क्योंकि देखे जिस तरह के मौसम विवाग ने पहले अलट जारी किया था कि दिसंबर के लाश्ट से ठंड का प्रकॉप बढ़ेगा और वह देखने को मिल रहा है और माने जा रहा है कि सर्दी जो जन्वरी का महिन है वह ठंडा रहता है तो ऐसे में जिस तरह से मौसम विवाग ने पहले अलट जारी कहता है वह हुआ कि कुछ 41 जिले ऐसे हैं जहां पर गहने को उपड़ रहा है बहुत सीट लेर चले ठंड का प्रकॉप जाद है देखा जा रहा है जिसे आम जन्व पूरी तरह से प्रभा हुई चाय की चुस्की लेते हुए नजर आते हैं तो यह जन्वरी का महिना यह हमें सब माना जाता है कि ठंडा मौसम रहेगा और पूरी तरह से ठंडा माना जाता है जन्वरी का महिने को वहीं नजर आ रहा है कि जन्वरी का महिना पूरी तरह से चाह राजस्तान की बात करो चाह इतना चाहिए कि वहां जो ऐतरा है रही तरह से दियुकति से चल रहा है तो ऐसे में पूरी तरह से पुरी आगरी तरहि drei वहीं अगर मैं कानपूर की बात कर लेता हूं या लखनाओ की बात कर लेता हूं हलांगी देखे राजस्तान में तो कहले जब कडाकड की ठंड पड़ी तो यहां के कलेक्टरों ने कादेश जारी कर दिया है कि एक से और कख्षा आज तक के बच्चों की तेरह तारिक तक चुट्टी रहेगी तो उसके बाद में लेकिन अब लखनाओ चाहें कानपूरों वहां पर जो जिला कलेक्टर है उन्होंने एक आदेश जारी कर दिया कि करक्षा एक से और आठ तक के विद्धालियों की तेरह तारिक तक चुट्टी बढ़ा दी गई है तो ऐसे में देखिए कडाकड की ठंड का प्रकॉप अभी कम नहीं हो रहा है सीट लहर जादा बढ़ता जा रहा है लगातार जैसे-जैसे मकर सक्रांती का तिवार नजदी का रहा है वैसे-वैसे कडाकड की ठंड बढ़ती हुई जारी है और एक अनुवान लगा जारा है मोसं विवार ने तो पहले ही चेतावनी दीखिए कि जनवरी का महिना पूरी प्रकौप दिखाता है और अपना प्रकौप दिखाता हूँ नजरा रहा है तो आम जन काफी कुछ परेशान होता है और ऐसे में देखे सबसे बड़ी चीज है कि जहां अगर मैं मौसम विबागत बार-बार कह रहा है कि कहीं